आज इस वीडियो में हम ये बी नंबर और सी नंबर वाला क्वेश्चन देखेंगे। पिछले वीडियो में हमने ये वाला क्वेश्चन किया था, ये जो इतना बड़ा क्वेश्चन था यहाँ से यहाँ तक, ये वाला क्वेश्चन हमने किया था। इसको मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन भी किया था कि आप ये कैसे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वर्ड फाइल इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको देखो ये क्वेश्चन लिख लिया है और इनका कन्वर्जन भी कर लिया है। तो डेसिमल, इसको क्या करना है, decimal to binary and hexadecimal. Binary में ये जो डेसिमल वैल्यू है जिसका बेस टेन होता है उसको हम डेसिमल वैल्यू बोलते हैं, ठीक है। ये जो इसके ब्रैकेट में लिखा है ये डेसिमल वैल्यू है, इसको हमें बाइनरी और हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो बाइनरी और हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करने का अगर आपको पता है तो आप कर सकते हो, वरना मैंने यहाँ पे सारे लिख तो दिए ही हैं आंसर, इनको आप डायरेक्टली उतार भी सकते हो। अब मैं इनको बता देता हूँ कि आप लोग ये कैसे कर सकते हो। देखो ये डेसिमल वैल्यू को मैंने ये बाइनरी में कन्वर्ट किया तो ये इतना आया, और हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट किया तो ये इतना आया, और उसके बाद में फिर दूसरा है हेक्साडेसिमल, ये जो वैल्यू है इसको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है तो ये हेक्साडेसिमल को ये जो सॉरी ये वाली जो वैल्यू है इसको मैंने ऑक्टल में कन्वर्ट किया तो ये आया आंसर। और उसके बाद में ये जो स्ट्रिंग कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है इसको हमको U T F eight encoding में कन्वर्ट करना है, और यू टी एफ एट में इसको कन्वर्ट करने पर अगर हम इसको हेक्स में लिखें, हेक्साडेसिमल वैल्यूज़ लिखें, तो ये आस्की नंबर्स होंगे। सी का ये कैपिटल सी का फोर्टी थ्री होता है हेक्साडेसिमल में, ओ का होता है सिक्स एफ और एम का होता है सिक्स डी, और ऐसे ही सारे हो जाएंगे। और उसके बाद में फिर ऑक्टल का है, ऑक्टल की ये जो वैल्यू है इसको हमको डेसिमल में कन्वर्ट करना था तो मैंने ये डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया। ये आपका पहला क्वेश्चन, ये बी वाला क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में ये सी वाला करेंगे। उससे पहले मैं बता देता हूँ कि आप लोग अगर इसको देखना चाहो कि ये कैसे हुआ है तो मैं इसको दिखा देता हूँ। तो आपको सबसे पहले जाना है क्रोम पे या फिर अपने टेलीग्राम ऐप को आपको खोल लेना है। वहाँ पे आप सर्च करोगे B C A M C A, B C A M C A, तो आपको ये वाला ग्रुप दिखेगा, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप आ जाओगे। तो यहाँ पे आपको आप जैसे कोई भी डेसिमल टू हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे लिखना है कि कोई कमांड क्या अवेलेबल है ऐसी, तो यहाँ पे सर्च करना है S E A R C H decimal decimal to hexadecimal, ठीक है। मैं डेसिमल लिखता हूँ, सर्च करता हूँ, देखते हैं कौन सी कमांड है। तो यहाँ पे देखो decimal to binary, decimal to octal, decimal to hexadecimal, और ये कई सारी कमांड है। तो इनका यूज़ करके हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमें किस में कन्वर्ट करना है, सबसे पहले हमको कन्वर्ट करना है, मैं देख लेता हूँ यहाँ पे हमको आ, लिखना है decimal to binary and hexadecimal. तो अब हम सबसे पहले देखते हैं कि बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, फिर हेक्साडेसिमल में देखेंगे। तो बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए हम यहाँ पे आते हैं डेसिमल टू बाइनरी, ये डेक टू बिन कमांड है। तो इसको हम क्लिक करते हैं, इस कमांड को क्लिक किया तो अब ये बोल रहा है इंटर डेसिमल नंबर। तो हम डेसिमल नंबर यहाँ से ये वाला कॉपी करते हैं और यहाँ पर जा कर के पेस्ट करके इसको सेंड कर देते हैं। तो ये देखो हमको पूरा सोल्यूशन बता दिया, देख रहे हो। सबसे पहले ये हमने जो इसको दिया तो गिवन डेसिमल नंबर ये, और नाउ इसको डिवाइड करेंगे इंटीजर पार्ट के, ये इंटीजर पार्ट ही है, इसमें कोई फ्रैक्शनल पॉइंट के बाद में कोई फ्रैक्शनल पार्ट भी नहीं है। तो ये सबसे पहले इंटीजर पार्ट को डिवाइड करेगा दो से, तो ये देखो दो से डिवाइड करते जा रहा है और उसका रिमाइंडर जो बच रहा है उसको इधर लिख रहा है। तो यहाँ पे इस इतनी को डिवाइड किया तो इसका रिमाइंडर जो आया यहाँ पे लिखा और इसका जो आंसर आया वो यहाँ पे। फिर इसका दो से डिवाइड किया, फिर इसका रिमाइंडर एक बचा, तो ऐसे ही करके जीरो वन वन ऐसे सब रिमाइंडर बचते जाएंगे। तो जो भी रिमाइंडर होंगे वही आपके आंसर होंगे, वही आपके बाइनरी नंबर होंगे, उनको नीचे से ऊपर की ओर लिखना है आपको। तो ये देखो binary is one zero one zero zero one zero one zero zero one zero, ऐसे करके आपका ये बाइनरी होगा, यही आपका आंसर होगा। इसको आपको कॉपी करके वहाँ पे लिख लेना है। ये देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया। और ऐसे ही आप हेक्साडेसिमल, डेसिमल टू हेक्साडेसिमल कर सकते हैं। तो डेसिमल टू हेक्साडेसिमल के लिए देखते हैं कोई कमांड है, डेसिमल टू हेक्साडेसिमल, ये देखो कमांड है। तो ये है डेक टू हेक्स, तो इसको आपको क्लिक कर देना है और वही वाला नंबर जो कॉपी किया था उसको पेस्ट कर देना है। तो अब देखते हैं इसका हेक्साडेसिमल में, तो ये देखो ये ऐसे हेक्साडेसिमल में इसका कन्वर्जन होगा। तो ये जो सॉल्व मैथ क्वेश्चन बॉट है, ये ऐसा बॉट है कि आपको पूरा जैसे ये हुआ होता है वैसे करके दिखाता है कि ये कैसे हुआ है। मतलब ये कन्वर्जन जो आप कर रहे हैं इसको कैसे करना है ये सब हमको ये दिखाता है। तो अभी ये पहला वाला हो गया, और ऐसे ही आप ये हेक्साडेसिमल सेंड करोगे उसको ऑक्टल में कन्वर्ट करके आप वहाँ पे देख सकते हो। और ये जो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन इसको यू टी एफ एट में कन्वर्ट करना है, इसके लिए भी वहाँ पर एक कमांड है, तो मैं उस कमांड को दिखा देता हूँ। यू टी एफ एट हम सर्च करेंगे, यहाँ पे कमांड देखते हैं इसकी कौन सी है, सर्च यू टी एफ, मैं यू टी एफ ही लिख देता हूँ, इससे ही आ जाएगा। तो ये देखो S T R to hex, ये वाली कमांड जो है स्ट्रिंग जो भी होगी उसको आस्की यानी हेक्साडेसिमल वैल्यू जो भी आस्की वाली आएगी उसमें कन्वर्ट कर देगा। तो ये वाली कमांड है, इसको हम यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे S T R to hex हम कमांड यूज़ करेंगे। अब ये इंटर स्ट्रिंग, स्ट्रिंग हम इसको देते हैं, ये वाली स्ट्रिंग है हमको देनी है इसको, तो ये वाली स्ट्रिंग इसको कॉपी करना है आपको और वहाँ पे जा कर के सेंड कर देना है।
तो ये देखो हमने इंटर किया कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, ये स्ट्रिंग और इसकी हेक्स वैल्यू ये हमको दे दी, और यही आपका U T F eight encoding है। तो ये आपका सी के हिसाब से 43, ओ का सिक्स एफ, एम का सिक्स डी और स्पेस का भी होता है तो स्पेस का भी इसमें है। तो ऐसे आपका ये पूरे ये कॉपी करके आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, और ऐसे ही ऑक्टल टू डेसिमल आप ऐसा भी कर सकते हो आराम से। तो अब हम ये तो समझ गए कि इनको सबको आपको कैसे कन्वर्ट करना है और आप कैसे इनको कन्वर्ट करते हैं ये भी जानना है तो आप ऐसे भी जान सकते हो। और इसका आपको गूगल पर चार्ट मिल जाएगा कि सी, सी का क्या होता है, ओ का क्या होता है, ये सारा आपको गूगल पर मिल जाएगा कि इसके करस्पॉन्डिंग हेक्साडेसिमल वैल्यूज़ कौन कौन सी होती हैं। तो अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी वाला। Simplify the following function using K map. K map मतलब कर्नॉफ मैप, और जिसमें फंक्शन दिया है A comma B comma C comma D, चार वेरिएबल हमको दिए हैं और जिसकी वैल्यूज़ हैं one three four seven eleven thirteen. Draw the circuit for the resultant function using nine gates, और इसका हमको लॉजिक सर्किट भी नैंड गेट की मदद से बनाना है। तो चलो हम हम देखते हैं कि सबसे पहले कर्नॉफ मैप इसका कैसे बनाते हैं, उसके बाद में लॉजिक सर्किट इसका ड्रॉ करेंगे। तो कर्नॉफ मैप मैंने यहाँ पे बना लिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमको दिया गया है फंक्शन में, ये वैल्यूज़ दी गई हैं। तो अब हम जानते हैं कि कर्नॉफ मैप बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हमको चार अगर वेरिएबल दिए हैं तो चार वेरिएबल के हिसाब से इतना बड़ा आपका बनेगा। ये देखो ए बी और सी डी हमको चार वेरिएबल दिए हैं, तो आपको ऐसा बनाना होगा ये सोलह सेल्स का। तो यहाँ पे आपको नंबरिंग ऐसे करनी होगी कि जीरो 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 वन, फिर एक इसमें से चेंज करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो जीरो जीरो था तो जीरो जीरो में एक चेंज किया तो इसको जीरो को वन कर दिया, ये बाइनरी नंबर है जीरो वन। फिर अब इसमें एक हम चेंज कर करके इसको अलग बना सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने जीरो को वन कर दिया और वन को ऐसे ही रहने दिया। यहाँ पर दो चेंज नहीं, दो वैल्यूज़ नहीं चेंज करना है, मतलब यहाँ पर वन और जीरो नहीं करना है, यहाँ पर सिर्फ जीरो को चेंज करके वन कर देना है और उसको ऐसे ही लिख लेना है। फिर यहाँ पे वन है, इसको ऐसा ही रहने दो, इधर देखो वन को वन है, वन ही रहने दिया और इस वन को जीरो कर दिया। आपको ऐसे ही इधर भी करना है। अब क्या करना है, अब यहाँ पर नंबरिंग इसके हिसाब से करनी है, जीरो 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 जीरो। अगर जीरो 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 को बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करो तो कितना आता है, जीरो आता है, तो यहाँ पे जीरो नंबर हो गया, ये वाला सांचा जीरो नंबर का हो गया। Zero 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 one, zero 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 one का मतलब वन। अब यहाँ पर देखो जीरो जीरो वन वन और जीरो जीरो वन वन कितना होता है, तीन।
अगर इसको डेसिमल में कन्वर्ट करोगे बाइनरी को जीरो जीरो वन वन को तो ये तीन आएगा, और जीरो जीरो वन जीरो को कित कन्वर्ट करोगे अगर डेसिमल में तो कितना आएगा, दो आएगा। और उसके बाद में जीरो वन और zero zero, zero one zero zero कितना होगा, चार, जीरो वन जीरो वन कितना होगा, पाँच। ये zero one three two four five seven six twelve thirteen fifteen fourteen eight nine eleven ten, ये आप जब नंबरिंग कर लेंगे तब जब ये ये जो आपकी वैल्यूज़ हैं इनको आपको यहाँ नंबर्स पे पुट करना है। तो पहले नंबर पे वन बनाना है तो पहले नंबर पे वन बना देंगे, तो ये वन नंबर पे वन बनाना है। फिर थ्री नंबर पे थ्री नंबर पे वन बन गया, फिर फोर नंबर पे फोर नंबर पे वन बन गया, सेवन पे तो सेवन पे वन बना दिया, इलेवन पे तो इलेवन पे वन बना दिया, थर्टीन पे तो यहाँ पर थर्टीन पे वन बना दिया। तो ऐसे सारे जगह पर वन बना दिया जहाँ पर हमको ये वैल्यूज़ बनाने के लिए बोली गई हैं, जिन नंबर पे ये वैल्यूज़ हमको वन बनाने के लिए बोला गया है। अब क्या करना है, अब इनको ये गोले बनाने हैं। गोले कैसे बनाने हैं, हमको ज़्यादा से ज़्यादा वन को लेकर के गोला बनाना है, और हम तिरछे गोला नहीं बना सकते हैं, बस ऐसे करके ऐसे, और तीन नहीं लेने हमको, दो लेने हैं, या तो फिर एक लेना है, या तो एक लेना है, या तो दो लेने हैं, या तो चार लेने हैं, या तो आठ लेने हैं। तो हमको यहाँ पर सबसे पहले हमको ये वन वन ये दो मिल गए साथ में, तो हमने इसको बना दिया, और यहाँ पर ये वन और ये वन हमको मिल गया तो इसका हमने गोला बना दिया। और यहाँ पर ये वन था और यहाँ पर ये, तो हमने आधा ऐसे करके इसमें बना दिया और आधा ऐसे, तो हमारे ये चार गोले बन गए। और यहाँ पर ये एक देखो अकेला है, इसके साथ में कोई यहाँ पर ना यहाँ पर वन है, ना यहाँ पर वन है, ना यहाँ पर, हम तिरछे नहीं बना सकते हैं, तो हमको सिर्फ इसको एक को ही अकेले लेना पड़ेगा। तो हमने इसको ले लिया और ये भी अकेला ही है, इसके साथ में भी यहाँ पर आसपास कोई नहीं, नहीं है, तो इसको भी अकेला लेना पड़ेगा। तो ये हमारे गोल ऐसे गोले बन जाएंगे। और उसके बाद में अब हम इनसे ये फंक्शन बनाएंगे, ये जो फंक्शन है हमारा, ये ये सारी चीज़ें हम निकालेंगे। तो देखिए कैसे बनाते हैं। तो इधर हमारे जीरो और जीरो में ए बार और बी बार, ये ए बार, ये बार जो होता है ना, ये वाला ऐसे लगेगा, ये ए बार और बी बार, ये ए बार और जहाँ पर वन होगा उस उस जगह पर बी जो होगा उसको बी को ऐसे लिख देंगे बिना बार के। तो अब यहाँ पर ऐसे ही होगा। और सी और डी, इधर भी सी बार, ये डी बार, ये जीरो है तो सी बार और ये वन है तो डी बार उस पर नहीं लगेगा। यहाँ पर दोनों वन है तो सी और डी हो जाएगा। यहाँ पर एक वन है और एक जीरो है तो यहाँ पर सी ऐसे ही रहेगा और जीरो जहाँ पर होगा वहाँ पर डी यानी डी पर बार लग जाएगा। तो ये ऐसे वैल्यूज़ यहाँ पर हैं।
अब हमको जो वैल्यूज़ चेंज हो रही होंगे उनको नहीं लेना है और जो वैल्यूज़ नहीं चेंज हो रही हैं उनको यहाँ पर लिख लेना है। तो अब देखो कैसे करते हैं। सबसे पहले A bar B C bar D bar, ये हमको इससे मिलेगा। यहाँ पर देखो जीरो के लिए इधर ए है तो ए बार बी, बी को ऐसे ही, तो ए बार बी इसके लिए, इस वाले के लिए हम देख रहे हैं, इस सांचे के लिए, तो इस सांचे के लिए हमको ए ए बार और बी, फिर इधर सी बार और डी बार, तो इस सांचे की वैल्यू हमको क्या मिल गई, A bar B C bar D bar, और उसके बाद में फिर plus A bar B bar D, A bar B bar D, ये वाला, ये वाला सच्चा है। ये देखो यहाँ पर ये कांस्टेंट रहेगा, इसमें भी ए बार बी बार है और इसमें भी ए बार बी बार है, क्योंकि ये ए बार बी बार वाले चेंज नहीं हो रहे, दोनों चीज़ें चेंज नहीं हो रही है। लेकिन इसमें देखो यहाँ पर चेंज हो जाएगा, यहाँ पर सी बार डी और सी और डी, सी और डी, यहाँ पर देखो यहाँ पर वन और वन, ये वाला यानी डी वाला नहीं चेंज हो रहा है, ये डी चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन सी बार और सी ये चेंज हो रहा है। तो हम यहाँ से डी को ले लेंगे क्योंकि डी नहीं चेंज हो रहा है इस, इस गोले के लिए, इस गोले के लिए। तो हमने ऐसे ही कर लिया, डी यहाँ पे ले लिया यहाँ से, क्योंकि डी चेंज नहीं हो रहा था तो हमने यहाँ पर डी ले लिया, और यहाँ पर ये ए बार बी बार यहाँ से चेंज नहीं होगा क्योंकि ये जीरो जीरो इसमें भी होगा और इस, इसके लिए भी मान्य होगा, तो दोनों में ए बार बी बार होगा, तो यानी ये कांस्टेंट रहेगा दोनों में, तो हम कांस्टेंट चीज़ को वैसे ही लिख लेंगे। और यहाँ पर डी चेंज नहीं हो रहा है, डी ये डी देखो डी वाला और यहाँ पर डी होगा, ये वन वन दोनों एक ही हैं, तो यहाँ पर ये चेंज नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ पर देखो सी बार, ये जीरो का सी बार हो जाएगा, ये वन वन है तो यहाँ पर सी ऐसे ही होगा, तो सी बार और सी यानी सी चेंज हो रहा है, तो सी को हम नहीं लिखेंगे। तो ऐसे ही करके आपको ये सारे बना लेने हैं और उसके बाद में ये आपका कार्नॉफ मैप का ये आपका फंक्शन आ जाएगा। अब आपको इन चारों वेरिएबल से ये ऐसा आपको लॉजिक गेट बना के आंसर लाना है। तो चलो देखते हैं इसको कैसे करते हैं। तो ये रहा आपका लॉजिक गेट, आपको इसको देख के बनाना है। तो यहाँ से पहले ये सारा आप देख सकते हो, ये आपको ऐसे बनाना है। तो यहाँ पर देखो आपको सबसे पहले चार वेरिएबल बनाने हैं जो वहाँ पे दिए हैं, ए बी सी डी। तो ये चार आपके वेरिएबल हो गए। अब इन चारों का उल्टा भी बनाना है। इन चारों का उल्टा कैसे बनाएंगे, यानी ए का उल्टा ए बार, बी का उल्टा बी बार, सी का उल्टा सी बार और डी का उल्टा डी बार। ये कैसे बनाएंगे, हमको करना इसमें सारा नैंड गेट का ही यूज़ करके सब कुछ करना है। ये हमको जो ये आंसर लाना है, ये आंसर ये नैंड गेट का यूज़ करके ही करना है। सारी जगह पर नैंड गेट का ही यूज़ होगा। तो नैंड गेट क्या होता है, अगर उसमें से दोनों इनपुट, जैसे ये मैंने ए को दो जगह डिवाइड करके इसमें ए, इसमें पहले वाले इनपुट में और दूसरे वाले इनपुट में ए ही, ए को ही दिया, तो ये ए बार कर देगा, यानी ए का उल्टा कर देगा। और ऐसे मैंने बी का उल्टा कर लिया, और ऐसे मैंने इसमें दोनों जगह पर सी इनपुट देकर, यहाँ पे भी सी और यहाँ पर भी सी, दोनों जगह पर सी इनपुट देके मैंने इसको सी बार कर दिया। इसका आउटपुट जो आएगा वो सी बार, यानी इसका सी का उल्टा, डी बार की दोनों वैल्यूज़ को प्रोवाइड किया और ये डी बार बन गया। तो ऐसे मैंने इनका विलोम भी बना लिया, मतलब उल्टा। तो मुझको ए और ए बार मिल गया। अब हमको क्या बनाना है, हमको अगर जैसे मतलब ये वैल्यूज़ लानी है तो हमको ए बी बनाना है और C bar D bar, C bar D बनाना है, फिर ए बार बी बनाना है और सी बार और डी बार बनाना है। ये सब बनाते बनाते इनको जोड़ते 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 ऐसा हमको लाना है। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने सबसे पहले इसमें ए बार नैंड गेट में ए बार वैल्यू दी और ये वाली वैल्यू यहाँ से आ रही है ये बी की, ए बार बी, ये वाली वैल्यू यहाँ पे ए बार यहाँ पर आया और बी, तो इससे हमको ये यहाँ से मैंने इसको दिया, फिर इसके ऊपर नॉट का लग जाएगा ए बार, यहाँ ए बार बी और उसके ऊपर फिर बार लग जाएगा। तो उस बार को हटाने के लिए हम मतलब उसका उल्टा करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमको उसी आउटपुट को हमको दो जगह पर इसमें इनपुट दे करके उसका उसमें से जो नॉट ऊपर बार दोबारा लग जाएगा उसको हटा देंगे। तो यहाँ से फाइनल आउटपुट आएगा इसका ए बार बी का ए बार इंटू बी, ये इसके बीच में कुछ नहीं होता है। तो यहाँ से हमको ये मिलेगा। और ऐसे ही आप सबका करोगे, देखो यहाँ पर ये सारे ऐसे ही जाएंगे। तो ऐसे करते करते हम इसको देखो आप कैसे हो रहा है ये सब। अब जितना समझाऊंगा तो फिर समय बहुत लग जाएगा। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो अब आप इसको पूरा यहाँ से देख करके लिख लो, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके आगे क्वेश्चन बताऊंगा। Thanks for watching.